हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने Gourav Miglani. इस वीडियो में जो टॉपिक अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं that is factors responsible for the inter group conflict. तो ये टॉपिक एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि यहां पर Inter Group Conflict का क्या मतलब है। सिंपल सी बात है कि जब किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हमको किसी टारगेट को कंप्लीट करना होता है तो उस टारगेट को कंप्लीट करने के लिए हमें काफी सारे ग्रुप्स से काम कराना होता है। तो वो ग्रुप्स उस ऑर्गेनाइजेशन के टारगेट को कंप्लीट करने के लिए आपस में कॉन्टैक्ट को करते ही हैं। For example, finance department production department से कॉन्टैक्ट करेगा, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट फाइनेंस डिपार्टमेंट से कॉन्टैक्ट करेगा, मार्केटिंग डिपार्टमेंट प्रोडक्शन डिपार्टमेंट से पूछेगा कि हाँ भाई प्रोडक्शन पूरा हो गया है तो बताओ तो मैं मार्केटिंग स्टार्ट करूं। तो जो भी ऑर्गेनाइजेशन का एम है उस एम को पूरा करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जितने भी ग्रुप्स होते हैं वो आपस में बातचीत तो करते ही हैं, पर क्या होता है कि कभी-कभी दो ग्रुप्स की थिंकिंग या ओपिनियंस आपस में मैच नहीं करती, जिसकी वजह से दो ग्रुप्स के बीच में Conflict पैदा हो जाता है। तो जब जब दो ग्रुप्स के बीच में Conflict पैदा होता है तो हम इसको बोलते हैं Inter Group Conflict. यस, दो ग्रुप्स की थिंकिंग ओपिनियंस मैच ना होने की वजह से जब दो ग्रुप्स के बीच में Conflict पैदा होता है तो that is called inter group conflict. तो Inter Group Conflict को कौन-कौन से फैक्टर्स इफेक्ट करते हैं अब हम ये देख लेते हैं। फर्स्ट टॉपिक है हमारे पास कि कभी-कभी ग्रुप्स का जो एम होता है वो डिफरेंट होता है। हर ग्रुप का एम अलग होगा। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का एम अलग है, मार्केटिंग डिपार्टमेंट का एम अलग है, फाइनेंस डिपार्टमेंट का एम अलग है। तो हर डिपार्टमेंट का एम, हर ग्रुप का एम अलग अलग है। तो एम अलग अलग होने की वजह से भी ग्रुप्स के बीच में Conflict पैदा हो जाता है। सेकंड टॉपिक है एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज। हर डिपार्टमेंट या हर ग्रुप चाहता है कि रिसोर्सेज उसको ज्यादा मिले। जैसे प्रोडक्शन डिपार्टमेंट चाहता है कि सुपरवाइजर उसको ज्यादा मिले, मार्केटिंग डिपार्टमेंट चाहता है कि सुपरवाइजर उसको ज्यादा मिले, मार्केटिंग डिपार्टमेंट चाहता है कि पैसा उसको ज्यादा मिले, या परचेज डिपार्टमेंट चाहता है कि पैसा उसको ज्यादा मिले। तो क्या होगा, रिसोर्सेज के एलोकेशन को लेकर भी डिपार्टमेंट्स के बीच में लड़ाई हो जाती है, Conflict पैदा हो ही जाता है। थर्ड टॉपिक है अकाउंटेबिलिटीज की इंफॉर्मेशन नहीं होती। कभी-कभी एक ऑर्गेनाइजेशन जब सेटअप होती है तो डिपार्टमेंट्स को, ग्रुप्स को नहीं बताया जाता कि किसकी क्या जवाबदेही होगी, कुछ गड़बड़ हो गया तो इसका जवाब किसको देना होगा। तो क्योंकि जब गड़बड़ होती है तो हर डिपार्टमेंट, हर ग्रुप एक दूसरे के ऊपर ब्लेम करने में लगा रहता है, क्योंकि वहां पर अकाउंटेबिलिटीज की इंफॉर्मेशन उन ग्रुप्स को नहीं दी गई, तो वहां पर क्या होगा, Conflict पैदा हो जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक है फॉल्टी रिवॉर्ड सिस्टम। कभी-कभी किसी डिपार्टमेंट को रिवॉर्ड दे दिया जाता है कि तुमने बहुत अच्छा काम किया, जबकि दूसरा डिपार्टमेंट जिसने और भी ज्यादा अच्छा काम किया उसको कोई रिवॉर्ड नहीं दिया गया, उसकी कोई प्रेज की भी नहीं गई। तो क्या हुआ, फॉल्टी रिवॉर्ड सिस्टम की वजह से भी ग्रुप्स के बीच में Conflict पैदा हो जाता है।
नेक्स्ट है ट्रस्ट ना करना। ग्रुप्स आपस में जब जब ट्रस्ट नहीं करते हैं तो भी Conflict पैदा होता ही है। नेक्स्ट है एक्टिविटीज डिपेंड करती हैं। सभी ग्रुप्स की एक्टिविटीज आपस में डिपेंड करती हैं, पर जब एक ग्रुप की एक्टिविटी कंप्लीट नहीं हो पाती तो दूसरे ग्रुप का पहले वाले ग्रुप के साथ Conflict स्टार्ट हो जाता है। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट की अगर प्रोडक्शन की एक्टिविटीज कंप्लीट नहीं होगी तो आप सोचकर देखो मार्केटिंग डिपार्टमेंट क्या मार्केटिंग कर पाएगा? नहीं। फाइनेंस डिपार्टमेंट अब फाइनेंस का अरेंजमेंट ना करके दे तो क्या परचेज डिपार्टमेंट परचेज कर पाएगा? नहीं। तो क्या प्रोडक्शन डिपार्टमेंट प्रोडक्शन कर पाएगा? नहीं। मार्केटिंग डिपार्टमेंट मार्केटिंग कर पाएगा? नहीं। तो सभी ग्रुप्स की एक्टिविटीज आपस में डिपेंड होती हैं, तो जब एक्टिविटीज कंप्लीट नहीं होती तो इसका इफेक्ट दूसरे ग्रुप के ऊपर भी आता है, तो उनके बीच में इस वजह से भी Conflict स्टार्ट हो जाता है। तो वीडियो खत्म करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि Conflict की काफी सारी और भी वीडियोस हैं जो मैंने आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हैं, आप चाहें तो वो भी देख सकते हैं। प्लस ये दो इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट, इनके लिंक भी हैं, आप इन पे भी क्लिक कीजिएगा, काफी सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको अभी मिल जाएंगी। तो यहाँ तक का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।